नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि लाखों कर्मचारियों की लगी लॉटरी, महंगाई भत्ते में हुई बढ़ोतरी, आदेश हो गए हैं जारी, इस तारीख को खाते में आएगा डीए। तो दोस्तों, महंगाई भत्ते में कितनी बढ़ोतरी हुई है और किन कर्मचारियों को और किस राज्य के कर्मचारियों को इतनी बड़ी खुशखबरी मिली है और उस खुशखबरी का जो पैसा है वो कर्मचारी के खाते में किस तारीख को डाल दिया जाएगा, सारी जानकारी के बारे में हम आपको बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, राज्य के कर्मचारियों के लिए एक अच्छी खबर है। दरअसल उनके महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। आदेश भी जारी किए गए हैं। आदेश जारी होने के साथ ही बढ़े हुए महंगाई भत्ते का भुगतान अब कर्मचारी अधिकारी को इसी सप्ताह दिया जाएगा। वित्त विभाग ने सभी विभागों को बकाया राशि कोषागार में जमा करने के निर्देश दे दिए हैं। दोस्तों, दरअसल हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश के कर्मचारियों की। मध्य प्रदेश ने साढ़े सात लाख से अधिक आधिकारिक कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की है। उन्हें इस बढ़ोतरी का फायदा उठाने के लिए मार्च तक का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। उनका भुगतान उन्हें जल्द ही कर दिया जाएगा। दोस्तों, वित्त विभाग की ओर से सभी विभागों को निर्देश दिए गए हैं कि और उनमें कहा भी गया है कि बढ़े हुए भत्ते को ट्रेजरी भुगतान में शामिल किया जाए। इसमें पहले मध्य प्रदेश के कर्मचारियों को चौंतीस प्रतिशत महंगाई भत्ता मिल रहा था। हालांकि सत्ताईस जनवरी को उनके महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की थी, जिसे वह चौंतीस प्रतिशत से बढ़कर सीधा अड़तीस प्रतिशत हो गया है। मामलों में वित्त विभाग के सचिव ज्ञानेश्वर पाटिल ने कहा कि जिन विभागों ने चौंतीस प्रतिशत महंगाई भत्ता भी जमा करवाया है, उन्हें चार प्रतिशत महंगाई भत्ता दे एक सप्ताह तक अलग से भुगतान किया जाएगा, जिसमें किसी तरह का आर्थिक नुकसान नहीं होगा। दोस्तों, पूर्व में कर्मचारी अधिकारियों को एक तारीख को वेतन का लाभ मिलने के लिए देय वेतन की पदस्थापना प्रत्येक माह की बीस तारीख के बाद वित्त विभाग द्वारा कोषागार में की जाती है। वित्त विभाग द्वारा सत्ताईस जनवरी को जारी आदेश के कारण दो दिन में बकाया राशि वापस लेना और नया बकाया लगाना संभव नहीं था, इसलिए वित्त विभाग ने अभी वेतन विभाग करने का निर्णय लिया है।
दोस्तों, जनवरी से महंगाई भत्ता दिया जाएगा। कर्मचारियों को प्रति माह नौ सौ रुपये से लेकर छः हज़ार पाँच सौ रुपये तक का लाभ मिलेगा। हालांकि इससे कर्मचारी खजाने पर चौदह सौ करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। केंद्रीय कर्मचारियों को जुलाई 2022 से अड़तीस प्रतिशत महंगाई भत्ते का भुगतान दिया जा सकता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।